आजकल की न्यूज़ सुनो तो भैया प्रेमी ने प्रेमिका को, प्रेमिका ने प्रेमी की हत्या करवा दी, माँ ने इसको, बेटी ने इसको, बाप ने इसको, घर वालों ने इसको, दोस्त ने इसको, क्या चल क्या रहा है? फिर आप कहोगे क्या करें, रिश्ते नाते सब कुछ छोड़ छाड़ के चले जाए जंगल में, संन्यास ले लें, ये कोई समाधान नहीं है। जय जय श्रेत हरिवंश, आप देख रहे हैं Crazy Philosophy, मैं हूं आपका दोस्त होस्ट कोच आनंद, और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मतलब के बारे में। दुनिया का हर एक इंसान, हर एक इंसान तभी तक आपसे प्यार करता है, तभी तक आपको वैल्यू देता है जब तक उनका मतलब पूरा हो रहा है, जब तक उनका काम बन रहा है, जब तक उनका स्वार्थ पूरा हो रहा है। जैसे ही उनके स्वार्थ पूर्ति में थोड़ी सी भी बाधा हुई, थोड़ा भी ऑब्स्टेकल आया, तो आपको रिप्लेस कर दिया जाएगा। आप बोलोगे कि यार ये क्या बोल रहे हो आप, बड़ी आप वाहियात बात कर रहे हो। लोग हमसे कितना प्यार करते हैं, हमारे घर वाले, हमारे ऑफिस वाले, हमारा फ्रेंड सर्कल बहुत प्यार करते हैं, वो सब बहुत वैल्यू करते हैं। वो क्यों करते हैं? क्योंकि उनका मतलब पूरा हो रहा है, उनका काम निकल रहा है, उनका स्वार्थ पूरा हो रहा है। तो आपको दिख रहा है कि वो लोग बहुत प्यार करते हैं, बहुत वैल्यू देते हैं मेरे को, बहुत इज्जत करते हैं मेरी। सब ये सब ना इल्यूजन है। जैसे ही उनका काम पूरा होना बंद हुआ, थोड़ा भी मतलब निकलना बंद हुआ, तो आपको रिप्लेस कर दिया जाएगा। लोग भगवान तक को रिप्लेस कर देते हैं। हम तो इंसान हैं, हड्डी मांस से बना हुआ शरीर है, लोग भगवान तक को रिप्लेस कर देते हैं। कैसे? लोग बोलना स्टार्ट करते हैं, हमने हनुमान जी से कहा था कि हम एक किलो लड्डू चढ़ाएंगे, हमारी ये मनोकामना पूरी कर दो। हनुमान जी ने हमारी बात सुनी नहीं, अब हम जाएंगे शनिदेव के पास, जय शनिदेव करने, और हम उनसे मांगेंगे, वो हमारी मनोकामना पूरी करेंगे। तो लोग बड़े-बड़े देवी देवताओं को, भगवान को रिप्लेस कर देते हैं। तो भैया हम और आप तो इंसान हैं, हम और आप तो केवल इंसान हैं। मतलब हनुमान जी जो है वो आपके एक किलो लड्डू के भूखे हैं कि बस उनको चढ़ाने से क्या है, उनकी भूख शांत हो जाएगी। इसके यार उनको तो मत गिराओ, हम तो खुद ही गिरे हुए हैं, हम तो खुद ही गिरे हुए हैं, कम से कम भगवान को तो नहीं गिराया, हम भगवान को भी गिरा देते हैं। अपने मतलब को पूरा करने के लिए, अपने स्वार्थ को पूरा करने के लिए भगवान को भी गिरा देते हैं। हम माता रानी को गिरा देते हैं कि यार हम दो नारियल चढ़ा देंगे, जैसे माता रानी आपके दो नारियल के लिए भूखी पड़ी है। यार मतलब एकदम हमारी जो नीच बुद्धि है और हमारी जो इतनी ऐसी गंदी सोच है, हम क्या-क्या नहीं कर रहे हैं। मतलब just for our needs, just for कि हमारा मतलब पूरा हो जाए, हमारा काम बन जाए, हमारा स्वार्थ पूरा हो जाए, हम कुछ भी करने के लिए अपनी ओर से तैयार हैं। और ये बात तो ठीक है, रिप्लेस कर देना भी ठीक है, चलो किसी ने आपको रिप्लेस कर दिया, लेकिन आजकल की न्यूज़ सुनो तो भैया प्रेमी ने प्रेमिका को, प्रेमिका ने प्रेमी की हत्या करवा दी, माँ ने इसको, बेटी ने इसको, बाप ने इसको, घर वालों ने इसको, दोस्त ने इसको, क्या चल क्या रहा है? ये कली काल का प्रभाव है, कलयुग का प्रभाव है। आज का टाइम तो थोड़ा सा बेटर है कि चलो थोड़ी इंसानियत है, आने वाला टाइम इतना टफ होगा, मतलब सरवाइव कर पाना, रह पाना, रिश्तेदारी निभा पाना बहुत ही मुश्किल होने वाला है। तो क्या करें? फिर आप कहोगे क्या करें, रिश्ते नाते सब कुछ छोड़ छाड़ के चले जाए जंगल में, संन्यास ले लें। ये कोई समाधान नहीं है, और संन्यास लेना इतना आसान भी नहीं है। जैसे कई बार लोग बोल देते हैं अब ये सोच रहा हूँ ये करने के बाद मैं तो संन्यास ही ले लूंगा, मतलब संन्यास को हमने भी मजाक बना दिया है।
क्या करना चाहिए फिर? रिश्ते को रिश्ते की तरह निभाओ, दिल मत लगाओ रिश्तेदारों से, दिल मत लगाओ अपनी प्रेमिका से, अपने प्रेमी से, अपने घर वालों से, अपने दोस्तों से। दिल केवल दिलदार से लगाओ, दिल केवल भगवान से लगाओ। अगर आपने किसी से भी दिल लगाया तो आप धोखा खाओगे, आपका दिल दुखेगा, आप अपनी ओर से परेशान हो जाएंगे और आप रोएंगे एक दिन कि यार इसने तो मेरे को धोखा दे दिया, ये इंसान तो बदल गया, ये ऐसा कैसे कर सकता है, वो ऐसा कैसे कर सकती है। यही चीज़ें सोच सोच के आप डिप्रेशन में चले जाओगे अपनी ओर से। तो क्या करना चाहिए फिर? भगवान से दिल लगाइए, बड़े आराम से रहिए। देखिए, जब किसी की डेथ होती है, जब किसी की डेथ होती है, कोई इंसान मरता है, तो क्या बोला जाता है? ये थोड़ी बोला जाता है कि रिश्ते नाते सत्य हैं, प्रेमी प्रेमिका का रिश्ता सत्य है, भैया फ्लैट सत्य है, घर सत्य है, रुपया गाड़ी पैसा गाड़ी घोड़ा सत्य है, ये सब सत्य है, ऐसा तो नहीं बोला जाता। ये बोला जाता है राम नाम सत्य है, सत्य बोलो गत्य है। तो भैया जो सत्य है वो प्रभु का नाम है, वो प्रभु है। तो प्रेम करना है, दिल लगाना है तो भगवान से लगाओ, भगवान के नाम से लगाओ, वरना इन लोगों से दिल लगाओगे फिर आप सोचो कि आपका दिल जो है वो सही सलामत रहे, तो आप धोखे में हो, आपका दिल तोड़ दिया जाएगा, दिल के टुकड़े टुकड़े कर दिए जाएंगे। जैसे गाना है ना कि दिल के टुकड़े टुकड़े करके मुस्कुरा के चल दिए, तो ये ऐसे ही लोग हैं, ऐसे ही लोग हैं जो आपके दिल के टुकड़े टुकड़े करेंगे, फिर मुस्कुरा के चल देंगे, फिर आप अपनी ओर से अपनी छाती ऐसे ठोकते रहोगे, पीटते रहोगे कि यार ये क्या हो गया हमारे साथ, ये तो बहुत गलत हो गया, बहुत बुरा हो गया, क्योंकि आपका पर्पस ही गलत हो गया। आपका पर्पस ये हो गया कि लोगों से मेरे को खुशी मिलेगी, लोगों से दिल लगाओ, ये नहीं। रिश्ते हैं, दोस्त हैं, बने रहें, घर वाले हैं बने रहें, बाहर वाले हैं बने रहें, लेकिन उनको हम निभाएंगे बस। हमारा जो दिल है, हमारी जो अटैचमेंट है, वो केवल भगवान की ओर। इधर उधर दिल लगाओगे भैया धोखा खाओगे, समझ रहे हो आप। बस इतना ही कहना चाहता था आपका दोस्त host coach Anand. Thank you very much for watching this video. Stay connected, stay blessed. प्राण धन Shri Radha Vallabh Lal bless you my friend. जय हिंद, जय भारत।